नमस्कार दोस्तों, हाल ही में नेटफ्लिक्स में रिलीज हुई मूवी Amar Singh Chamkila काफ़ी सुर्खियों में है। Imtiaz Ali के निर्देशन में बनी इस मूवी को दर्शक और क्रिटिक्स दोनों की प्रशंसा मिल रही है। Diljit Dosanjh और Parineeti Chopra ने चमकीला और उनकी पत्नी अमरजीत कौर का किरदार खूब निभाया है। ये मूवी सामने आते ही सभी यही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर क्यों और कौन Amar Singh Chamkila और उनकी पत्नी की हत्या की, और क्या कारण है कि आज तक ये केस अनसॉल्व्ड है। ऐसे ही कुछ प्रश्नों का सवाल हम ढूंढेंगे इस वीडियो में। Amar Singh Chamkila का जन्म हुआ 1960 में एक दलित सिख परिवार में। अगर आपने मूवी देखी है तो आपको पता होगा कि वो एक कपड़े के मिल में मोजे बनाते थे, लेकिन उनकी तमन्ना थी कि वो एक सिंगर बने। लेकिन फिल्म में कुछ चीज़ें नहीं भी दिखाई गई, जैसे चरणजीत आहूजा, जो खुद एक फेमस म्यूजिक कंपोजर थे, कैसे चमकीला को सारी दुनिया के सामने पेश किया। चमकीला के एल्बम्स, जिनके रिकॉर्ड्स और कैसेट्स उनको घर घर में फेमस कर दिया, उनमें से ज़्यादा के म्यूजिक कंपोजर थे चरणजीत। अब बात करते हैं चमकीला और उनकी पत्नी के हत्या के बारे में। जब चमकीला का मौत हुआ तब वो सिर्फ 27 साल के थे। पंजाब के एल्विस कहे गए चमकीला फार्म वर्करों की समस्या, दारू की नशा, दहेज, घरेलू हिंसा को लेके बहुत गाने गाए थे। उनके गाए हुए गाने में सच थी, लेकिन शायद वो समाज के लिए कड़वा सच थी। कुछ गानों में उन्होंने कुछ ऐसे वाक्य भी लिखे जिनको लोगों ने अश्लील बोला। कुछ लोग बोलते हैं कि वो एक कारण है चमकीला और उनकी पत्नी की मौत की, लेकिन शायद सच कुछ और भी है। कुछ लोग बोलते हैं कि उनका गाया हुआ गाना बाबा तेरा नाम काना में वो बाबा नानक की तरफ एक सवाल खड़े कर देते हैं कि क्यों वो हिंदुओं और मुसलमानों को एक साथ लेके आके ये नहीं बताए कि इन दोनों के बीच कोई डिफरेंस नहीं है। शायद इसी कारण सिख मिलिटेंट्स ने उनको मार गिराया। हालांकि चमकीला के बहुत करीब दोस्त और लिरिसिस्ट स्वर्ण सिविया, जो चमकीला के मौत के बाद इंडिपेंडेंटली तहकीकात कर रहे थे, वो ये नहीं मानते थे कि सिख मिलिटेंट्स ने उनको इस कारण से मार दिया, क्योंकि उन्होंने खुद डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस और चमकीला के बीच समझौता करवाया था। कुछ लोग 1984 के सिख रायट्स को भी जिम्मेदार मा-, ठहराते हैं, जिस टाइम बहुत सारे एक्टर्स, म्यूजिशियंस और राइटर्स को मारा गया था।
2018 में बनी मूवी महसमपुर भी चमकीला और अमरजीत के हत्या को लेकर बनाया गया था, जिसके डायरेक्टर कबीर सिंह चौधरी ने यह दावा किया था कि चमकीला के तीन मर्डरर्स में से एक आज भी जिंदा है और वो उनसे मिले हैं। लेकिन चमकीला को क्यों मारा गया, इसके बारे में उन्होंने कुछ ठोस नहीं बताया। हालांकि उससे बात करने के बाद उन्होंने कुछ अनुमान किया का किस किस कारणों से चमकीला को मारा जा सकता है। एक इंटरव्यू में उन्होंने ये बताया कि उस टाइम पंजाब का माहौल काफ़ी गर्म था, जहां पैसे देके खून कराना कोई आम बात नहीं था। लोग दिमाग से कम सोचते थे और वायलेंस के ऊपर ज़्यादा भरोसा करके अपना काम निपटाते थे। इसलिए ये कहना मुश्किल है कि प्रोफेशनल जेलसी, चमकीला की नीची जात या उनकी स्टाइल ऑफ म्यूजिक क्या था उनके मौत का कारण। आज भी पंजाब में हर जगह चमकीला के गाए हुए गाने चलते हैं। पंजाब के लोकल म्यूजिशियंस उनको आज भी गुरु मानते हैं। महसमपुर जिस गांव में उनको और उनकी पत्नी को मारा गया था, उसके पूर्व सरपंच बोलते हैं कि उनको कभी नहीं लगा कि चमकीला के गाने अश्लील थे। आजकल की गाने में उनको जो अश्लीलता नज़र आती है, जिसके कारण पूरे फैमिली के साथ बैठ के वो गाने नहीं दिखा जा सकते, वैसी अश्लीलता उनको कभी नहीं दिखा चमकीला के गानों में। जिस फैमिली ने फंक्शन ऑर्गेनाइज किया था, जिसमें चमकीला और उनकी पत्नी गाने वाले थे, वो इस हादसे के बाद इंडिया छोड़ के कनाडा शिफ्ट हो गए। लेकिन हिंदुस्तान के कई अनगणित सॉल्व्ड केसेस में ये भी रह गया कि आखिर कौन और किस कारण की वजह से चमकीला और उनकी पत्नी की हत्या हुआ। मैसमपुर के डायरेक्टर की माने कि तो ये एक केस इतना पेचीदा है और खून के इतने सारे मोटिव्स और सस्पेक्ट्स इन्वॉल्व्ड हैं कि इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ ही नहीं पाया। समय के साथ साथ एविडेंस मिलना भी मुश्किल हुआ और उसके ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर ने ये काम और भी मुश्किल कर दिया। इसीलिए शायद ये बात कभी नहीं जान पाएंगे कि कौन था चमकीला का हत्यारा और उसके पीछे क्या कारण था। इसी के साथ ये वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल Avi Tan को सब्सक्राइब भी करें। लौट आएंगे एक नई वीडियो लेके, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, वंदे मातरम।